स्कूल की नई टीचर ने अब तक शादी नहीं की थी। क्लास की लड़कियां इस पर उनका मजाक उड़ाने लगी। टीचर ने नराज होने के बचाए क्लास की लड़कियों को एक कहानी सुनाई। एक औरत की पाँच बेटियां थी। शोहर ने बीवी को धमकी दी कि अगर इस बार भी लड़की पैदा हुई तो वो उस लड़की को बाहर सडक पर फेकाएगा। लेकिन किस्मत से चटी भी लड़की पैदा हुई। शोहर ने बच्ची को उठाया और रात के अंधेरे में शेहर के बीचो बीच चौराहे पर रखाया। मा अपनी ममता से मजबूर पूरी रात नन्ही सी जान के लिए दुआ करती रही। सुभा उसका शोहर जब चौराहे से गुजरा तो देखा उसकी बच्ची वही पड़ी है। शोहर बच्ची को वापस घर ले आया लेकिन दूसरी रात फिर चौराहे पर रखाया। रोज यही होता रहा। हर बार वो बच्ची को बाहर रखाता और जब कोई ना लेकर जाता तो मजबूरन उसे वापस उठा लाता। यहां तक कि बच्ची का बाप इसको खुदा की रजा समझकर राजी हो गया। इस आदमी को अल्ला ताला ने छटी बेटी के बाद पांच बेटों से नवाजा। लेकिन हर बेटी के बाद उसकी बेटियां फौत होती गए। यहां तक कि सिर्फ एक ही बेटी जिन्दा रही। जिससे बाप जान छुडाना चाहता था। वक्त गुजरता गया बच्चे बड़े हो गए। माँ फौत हो गई। टीचर ने कहा वो बच्ची जिसे उसका बाप बाहर सड़क पर रखाता था। वो मैं हूँ और मैंने अब तक शादी इसलिए नहीं की के मेरे वालिद बहुत बुढ़े हो गए हैं। वो अपने हाथ से खाना भी नहीं खा सकते। और मेरे अलावा उनका कोई नहीं जो उनकी खिद्मत कर सके। और वो पाँच बेटे कभी कभी आकर अपने बाप का हाल चाल पूँच जाते हैं। मेरे वालिदक सर रो रो कर मुझसे कहा करते हैं। मेरी प्यारी बेटी जो कुछ मैंने बच्पन में तेरे साथ किया उसके लिए मुझे माफ करना। मैं बहुत शफकत से उन से कहती हूँ। बाबा देखें अल्ला ताला ने मुझे आपके लिए जिन्दा रखा। ताके मैं आखरी दम तक आपकी खिद्मत करके अपनी आखरत सवार सकूँ।